हेलो माय डियर स्टूडेंट, बेटा ये है आपकी CLASS 11th चैप्टर accountingequation यानी कि लेखांकन समीकरण का पार्ट नंबर 3। लेखांकन समीकरण का पार्ट नंबर 3 यानी कि इस चैप्टर के बेटा दो पार्ट मैं आपको करा चुका हूं। फर्स्ट पार्ट जिसमें लेखांकन समीकरण क्या होती है उसका अर्थ, और साथ में बेटा मैंने आपको बताए थे लेखांकन समीकरण के कुछ फॉर्मूले। सेकंड पार्ट में बेटा हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे और ये है लेखांकन समीकरण का पार्ट नंबर 3। इसमें बेटा हम कुछ और क्वेश्चन करेंगे और कुछ नए फॉर्मूले भी सीखेंगे लेखांकन समीकरण के। तो चलिएगा बिना टाइम को वेस्ट किए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और जैसे मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आप चाहते हो हमारी लाइव क्लास लेना तब आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो और उसके लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर है। आप इस नंबर पर हमें मैसेज करके आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। बेटा ये हमारा नंबर है। चलिएगा बिना टाइम को वेस्ट किए आपका थर्ड पार्ट स्टार्ट करते हैं, लेखांकन समीकरण यानी कि accountingequation. हिंदी मीडियम वाले बच्चे, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे दोनों को साथ लेकर चलेंगे ताकि आपको किसी भी, चाहे आप हिंदी मीडियम से करें चाहे इंग्लिश मीडियम से करें, आपको प्रॉब्लम ना हो, आप आसानी के साथ लेखांकन समीकरण यानी कि accountingequation को समझ सके। तो आइए करते हैं आज का पार्ट नंबर 3 लेखांकन समीकरण का। इसके कुछ क्वेश्चन बेटा मैं आपको सेकंड पार्ट में कराए थे। वो बच्चे जो सेकंड पार्ट भी लेना चाहते हैं बेटा मैंने कहा था ग्रुप से जुड़ जाओ और ग्रुप पर बेटा सारे पार्ट में बार बार सेंड करता रहता हूँ। तो थर्ड पार्ट से पहले मैं कुछ बेटा आपको फॉर्मूले कराऊंगा, उन फॉर्मूलों को आप अपनी कॉपी पर लिख लो ताकि अगर आप उन फॉर्मूले को लिख लोगे तो आप आसानी के साथ में सारे क्वेश्चंस कर सकते हो। फॉर्मूला है, कुछ फॉर्मूले ध्यान से समझना बेटा। मैंने आपको अंतिम पूंजी के, अंतिम पूंजी, अंतिम पूंजी का मतलब बेटा वर्ष के एंड में जो पूंजी होती है उसका बेटा एक फॉर्मूला बताया था। अंतिम पूंजी का एक छोटा फॉर्मूला होता है कि प्रारंभिक पूंजी, प्रारंभिक पूंजी, प्रारंभिक का मतलब क्या होता है बेटा, जो वर्ष के प्रारंभ में पूंजी होती है, प्रारंभिक पूंजी प्लस लाभ माइनस हानि। ये फॉर्मूला लगाकर हम क्या निकाल सकते हैं बेटा, अपनी अंतिम पूंजी निकाल सकते हैं। अंतिम पूंजी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बेटा, क्लोजिंग कैपिटल। क्या बोलूंगा बेटा मैं, क्लोजिंग कैपिटल। तो क्लोजिंग कैपिटल का फॉर्मूला होता है opening capital, opening capital plus profit माइनस लॉस, है ना। यानी कि जो क्लोजिंग कैपिटल वर्ष के एंड की अगर मुझे कैपिटल निकालनी तो मैं क्या करूँगा, वर्ष के जो प्रारंभ की कैपिटल होगी, ओपनिंग वाली कैपिटल होगी, उसमें मैं प्लस कर दूँगा प्रॉफिट और माइनस क्या कर दूँगा बेटा, लॉस। प्लस कर दूँगा लाभ, माइनस क्या कर दूँगा हानि, मेरे पास एंड की कैपिटल आ जाएगी, अंत की पूंजी आ जाएगी। एक तो फॉर्मूला बेटा ये होता है अंतिम पूंजी निकालने का, और अंतिम पूंजी निकालने का एक फॉर्मूला बेटा हमारे पास और होता है, क्लोजिंग कैपिटल निकालने का एक फॉर्मूला हमारे पास और होता है। वो कौन सा फॉर्मूला बेटा, अंतिम पूंजी बराबर अंतिम पूंजी का एक फॉर्मूला और है, बिल्कुल सेम थोड़ा सा यही फॉर्मूला है, प्रारंभिक पूंजी प्लस लाभ माइनस हानि। इनमें से बेटा कोई एक चीज होती है तो लाभ होता है हमें या हानि होती है बेटा क्वेश्चन में, है ना, या तो लाभ दिया होगा या हानि दी होगी। और उसके अलावा प्लस हमें करना होता है बेटा इसके अंदर क्या, अतिरिक्त पूंजी, और माइनस करना होता है बेटा क्या, आहरण। यानी कि मुझे ये पता लगाना कि भैया मेरे एंड में कितनी कैपिटल है, वर्ष के एंड में मेरी कितनी पूंजी है, तो मैं कैसे पता लगाऊँगा भाई प्रारंभ में मेरी कितनी पूंजी थी, उसमें क्या प्लस करूँगा बेटा मैं, जो मुझे लाभ हुआ वो जोड़ लूँगा या जो मुझे हानि हुई वो मैं घटा दूँगा। उसके अलावा दो चीजें बेटा मैंने इसके अंदर आपको और बताई है। अतिरिक्त पूंजी का मतलब होता है जो साल के बीच में मैं और लाकर पैसा लगा देता हूं, साल के बीच में बेटा मैंने जो और लाकर पैसा लगा दिया व्यवसाय में, उस समय क्या बोलता हूं, अतिरिक्त पूंजी, इंग्लिश में से बोलते हैं एडिशनल कैपिटल। और माइनस क्या करेंगे, आहरण, यानी कि जो पैसा मैंने खुद के प्रयोग के लिए निकाल लिया उसे मैं घटा दूँगा। यानी कि अगर मुझे पता लगाना कि भैया एंड में कितनी मेरे पास कैपिटल रह गई है, तो जो मैंने पैसा लगाया था वो प्लस उसमें जो प्रॉफिट हुआ और प्लस जो मैंने एक्स्ट्रा आकर कैपिटल लगा दी और माइनस जो मैंने कैपिटल उसमें से निकाल ली, जो मैंने उसमें ड्रॉइंग कर ली है उसे मैं कर दूँगा माइनस, तो मेरे पास अंत की पूंजी आ जाएगी। या इंग्लिश में अगर बात करें इस फॉर्मूले की, तो इंग्लिश में मैं क्या लिखूँगा बेटा, क्लोजिंग कैपिटल बराबर, क्लोजिंग कैपिटल बराबर मैं कैसे लिखूँगा बेटा, ओपनिंग कैपिटल, बिल्कुल वही फॉर्मूला पहला वाला, प्लस प्रॉफिट करना है या माइनस मुझे क्या करना है, लॉस। उसके अलावा दो काम और, एडिशनल कैपिटल, एडिशनल का मतलब जो वर्ष के बीच में मैंने कैपिटल और लगा दी वो प्लस करूँगा और माइनस क्या करूँगा बेटा उसमें से मैं ड्राइंग, ड्राइंग का मतलब वो कैपिटल जो मैंने अपने खुद के प्रयोग के लिए निकाल लिया बेटा, घर के लिए, उसे बोलते हैं ये। तो ये चार फॉर्मूले बेटा, सॉरी दो फॉर्मूले हैं। एक सिंपल फॉर्मूला है क्लोजिंग कैपिटल का, अंतिम पूंजी निकालने का, प्लस प्रॉफिट करो माइनस लॉस करो खत्म। या जिस क्वेश्चन में, जिस क्वेश्चन में अतिरिक्त पूंजी और आहरण भी दे रखे हैं, तो अतिरिक्त पूंजी और आहरण को क्या करेंगे बेटा, अतिरिक्त पूंजी जोड़ेंगे, आहरण को घटाएँगे, हमारे पास क्लोजिंग कैपिटल आ जाएगी बेटा। तो इन फॉर्मूले की आप फोटो एक बार क्लिक कर लो और उससे चाहो तो कॉपी पर लिख लो। इससे रिलेटेड बेटा आज के जो क्वेश्चन है वो हम करने वाले हैं। आज की क्लास में वही क्वेश्चन होंगे जो इन फॉर्मूले से रिलेटेड है। और एक फॉर्मूला तो हम जानते जानते हैं कि हमारे पास एसेट्स बराबर होती है लायबिलिटी प्लस कैपिटल, यानी कि हमारे पास संपत्ति बराबर होती है दायित्व प्लस पूंजी, संपत्ति बराबर दायित्व प्लस पूंजी। अब कुछ क्वेश्चन लेते हैं बेटा हम, जैसे कि इसका मैं क्वेश्चन नंबर 14 तक करा चुका हूं, क्वेश्चन नंबर 15 लेते हैं। 15 में लिखा है कि राजीव 1 अप्रैल 2021 को पचपन हजार रुपए से व्यवसाय प्रारंभ करता है। राजीव 1 अप्रैल 2021 को पचपन हजार रुपए से व्यवसाय प्रारंभ करता है, यानी कि ओपनिंग कैपिटल बेटा हमें पता लग गई, जिससे व्यवसाय प्रारंभ करा उसे क्या बोलेंगे हम, ओपनिंग कैपिटल, प्रारंभिक कैपिटल। वर्ष के दौरान वह सात हजार रुपए का लाभ कमाता है, यानी कि हमें प्रॉफिट भी दे रखी है। एक हमें क्या दे रखी है बेटा इस क्वेश्चन में, ओपनिंग कैपिटल, प्रारंभिक पूंजी। एक हमें क्या दे रखा है बेटा क्वेश्चन में, प्रॉफिट। तीन हजार रुपए व्यक्तिगत प्रयोग के लिए आहरित करता है, यानी कि ड्राइंग भी बेटा हमें दे दी, आहरण दे दिया कितना, तीन हजार रुपए, तथा नौ हजार रुपए वह अतिरिक्त पूंजी के लगाता है, यानी कि उसकी बेटा हमें क्या दे दी उसने, अतिरिक्त पूंजी यानी कि एडिशनल कैपिटल भी दे दी है। यदि वर्ष के अंत में उसके पास कुल दायित्व छह हजार है, तब वर्ष के अंत में संपत्ति का मूल्य ज्ञात करें। वर्ष के अंत में हमसे क्या पूछा है बेटा, वर्ष के अंत में संपत्ति क्या होगी। कुछ नहीं करना, जो भी इंफॉर्मेशन दे रखी है बेटा मैं उसे साफ-साफ कॉपी के ऊपर लिख लेता हूं। उसने मुझसे कहा भैया कि एक अप्रैल वर्ष के शुरू में उसकी कैपिटल है पचपन हजार रुपए। मैं यहां लिख लेता हूं बेटा, वर्ष के शुरू में उसकी कैपिटल कितनी दे रखी है, यानी कि थोड़ा ये कलर चेंज कर लेता हूं बेटा। वर्ष के प्रारंभ में बेटा उसकी ओपनिंग कैपिटल यानी कि प्रारंभिक पूंजी कितनी थी भैया इसकी, पचपन हजार रुपए। हिंदी इंग्लिश जैसे चाहो वैसे कर लो बेटा, मैं तो दोनों ही माध्यम से बता रहा हूं बेटा आपको। ओपनिंग कैपिटल कितनी थी उसकी, पचपन हजार रुपए। इस साल उसने कुछ प्रॉफिट कमाया, यानी कि लाभ भी बेटा मैं क्वेश्चन में दे रखा है, मैं फिलहाल सिर्फ क्वेश्चन लिख रहा हूं ये। उसके अलावा मुझे आहरण दे रखा है क्वेश्चन में, मतलब ड्राइंग्स, और मुझे अतिरिक्त पूंजी जिसे हम बोलते हैं एडिशनल कैपिटल, ये भी दे रखी है। मैं सब चीजें देख लेता हूं बेटा। क्वेश्चन में हमें प्रॉफिट कितना दे रखा था, मैं एक बार हाईलाइट कर देता हूं। प्रॉफिट हमें दे रखा है बेटा क्वेश्चन में सात हजार रुपए, तीन हजार रुपए ड्राइंग, नौ हजार रुपए एडिशनल कैपिटल। सात तीन नौ, सात तीन हजार की ड्राइंग और नौ हजार रुपए की अतिरिक्त पूंजी। चलो बेटा, इसमें वैसे उसने हमसे पूछी है संपत्ति, तो संपत्ति बात तो करेंगे बाद में, सिर्फ आप ये बताओ कि क्या आप इस प्रश्न के अंदर, क्या आप इस प्रश्न के अंदर अंतिम पूंजी निकाल सकते हो, यानी कि क्लोजिंग कैपिटल निकाल सकते हो? अंतिम पूंजी, क्लोजिंग कैपिटल यानी कि अंतिम पूंजी निकाल सकते हो। सर कैसे निकालेंगे बताओ? मैंने क्या बताया था आपको अंतिम पूंजी का फॉर्मूला, मैं हिंदी में लिख देता हूं बेटा। प्रारंभिक पूंजी, जो स्टार्टिंग में पूंजी लगाई है वो, प्लस प्रॉफिट या माइनस लॉस, कोई एक चीज होती है बेटा, लाभ या हानि, प्लस अतिरिक्त पूंजी और माइनस, माइनस क्या था बेटा, ड्राइंग यानी कि आहरण। ये फॉर्मूला होता है बेटा किसका, अंतिम पूंजी का। सबसे पहले अंतिम पूंजी ही निकालनी होती है। अंतिम पूंजी यानी कि क्लोजिंग कैपिटल कैसे निकालते हैं बेटा? सबसे पहले लिखूंगा मैं प्रारंभिक पूंजी, स्टार्टिंग में कितनी पूंजी थी, पचपन हजार रुपए की। अब मैंने प्रॉफिट कितना कमाया भैया, सात हजार रुपए का। मैंने अतिरिक्त कितने पैसे लगा दिए भैया, नौ हजार रुपए एडिशनल कैपिटल। और कितना पैसा मैंने ड्रॉ कर लिया, कितना पैसा मैंने व्यक्तिगत प्रयोग के लिए निकाले, यानी कि तीन हजार रुपए। तो पचपन हजार रुपए मैंने लगाए थे, सात हजार का प्रॉफिट कमाया, तो हो गया बेटा मेरे पास बासठ हजार का प्रॉफिट। नौ हजार रुपए मैंने उसके अंदर लाकर और लगा दिए, तो बासठ में नौ और जोड़ दो, सेवेंटी वन, इकहत्तर हजार रुपए, जिसमें से तीन हजार मैंने निकाल लिए। इकहत्तर में से तीन गए तो सिक्सटी एट थाउजेंड मेरे पास बचकर आ गया। और इसे जानते हो मैं क्या बोलूंगा, इसे मैं बोलूंगा क्लोजिंग कैपिटल, अंतिम पूंजी। पर याद रखना, आपका ये प्रश्न में आपसे उसने अंतिम पूंजी नहीं पूछी है, उसने कहा बताओ आपकी संपत्ति कितनी होगी। उसने हमसे क्या पूछा बेटा, संपत्ति, ना कि क्लोजिंग कैपिटल। और संपत्ति का फॉर्मूला होता है लायबिलिटी प्लस कैपिटल। लायबिलिटी मतलब दायित्व प्लस पूंजी। तो दायित्व क्वेश्चन के अंदर देखते हैं दिए थे क्वेश्चन में हमें दायित्व कितने दे रखे थे, <clears throat> हमें क्वेश्चन में दे रखे दायित्व, सॉरी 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 बेटा, क्वेश्चन में हमें दायित्व दे रखे थे बेटा कितने के, छह हजार रुपए के, और वर्ष के अंत में संपत्ति का मूल्य हमसे पूछा है। दायित्व हमें दे रखे हैं छह हजार के और संपत्ति हमसे पूछ रहा है, तो दायित्व हमें दे रखे हैं बेटा कितने के, छह हजार रुपए के, और संपत्ति वो हमसे पूछ रहा है। दायित्व का मतलब लायबिलिटी हमें दे रखी है बेटा कितने की, छह हजार रुपए की, लायबिलिटी प्लस कैपिटल। मैंने बताया था कि जब भी हमसे वो संपत्ति पूछेगा अंत की, तो जो कैपिटल यानी कि हम पूंजी रखेंगे, जो कैपिटल हम लिखेंगे बेटा पूंजी, तो याद रखना देखो दो कैपिटल हैं हमारे पास, एक ये वाली, ये है प्रारंभिक, तो प्रारंभिक वाली पूंजी नहीं रखनी होती है बेटा, कौन सी पूंजी रखनी होती है बेटा हमें, अंत वाली पूंजी रखनी होती है बेटा, अंतिम पूंजी रखनी होती है। फॉर्मूले में जब भी हमें संपत्ति निकालनी होगी तो संपत्ति का मतलब होता है बेटा अंत की संपत्ति पूछता है वो, तो लायबिलिटी जो दे रखी है, दायित्व जो दे रखी है वो लिख दो प्लस कैपिटल। अब याद रखना कैपिटल कौन सी लिखनी है बेटा, स्टार्टिंग की एंड की, स्टार्टिंग की एंड की, कैपिटल लिखनी बेटा एंड वाली, कौन सी लिखनी बेटा आपको, एंड वाली, यानी कि अड़सठ हजार रुपए। तो अड़सठ प्लस छह कितना हो गया, चौहत्तर हजार रुपए। ये हमारे पास संपत्ति यानी कि एसेट्स आ गई बेटा। जब भी वो एसेट्स पूछेगा तो उसमें लायबिलिटी प्लस कैपिटल का फॉर्मूला लगाएँगे। लायबिलिटी हमें गिवन थी और कैपिटल कौन सी लेनी है बेटा आपको, एंड वाली लेनी है, क्लोजिंग वाली लेनी है। तो अगर आपने ये प्रश्न कर लिया तो आप ये समझ लो आप accountingequation के सारे क्वेश्चन कर सकते हो, क्योंकि ये अपने आप में सबसे भारी क्वेश्चन है accountingequation का। अगर आपने ये कर लिया तो आप कोई सा भी प्रश्न accountingequation का कर सकते हो। देखो बेटा ध्यान से, ये जो प्रश्न नंबर पंद्रह था ये मैंने करा दिया, सोलह और सत्रह बेटा बिल्कुल सेम वही है, सोलह सत्रह में कुछ अलग नहीं है। इरशाद ने एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को चालीस हजार रुपए से व्यापार प्रारंभ किया, ओपनिंग कैपिटल हो गई, उसी के दौरान उसे चार हजार रुपए की हानि हुई, आहरण आठ हजार का है, अतिरिक्त पूंजी दस हजार रुपए की है। वर्ष के अंत में आपको उसकी पूंजी और संपत्ति की गणना करनी आप कर सकते हो। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर सत्रह आप कर सकते हो। तो सोलह सत्रह आपका होमवर्क है, इसका आंसर आप मुझे ग्रुप पर भेजोगे और वो बच्चे जो ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं बेटा वो भी ग्रुप से जुड़ जाएँ और हमारी क्लास ले सकते हैं बेटा। फ्री ऑफ कॉस्ट मैं सभी को क्लास देता हूं, सभी को पता है बेटा कि बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूं, एक रुपया बेटा मैं किसी भी चीज से चार्ज नहीं करता। तो इसीलिए आप हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं और हमारी सारी क्लास ले सकते हैं। ये accountingequation यानी कि लेख रेखा सॉरी लेखांकन समीकरण की आखिरी तो है नहीं बेटा, ये इसकी क्लास नंबर तीन थी, एक क्लास नंबर चार होगी बेटा, जिसमें आपको मैं लेखांकन समीकरण बनाना भी सिखाऊँगा बेटा, कुछ अलग तरह से ही बनाई जाती है वो भी मैं आपको बनाना सिखाऊँगा। चलिएगा आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद जय भारत, मिलते हैं इसके पार्ट नंबर फोर्थ में।